यहां का पनीर का आलू का सब भी कुछ यहां का है यम्मी है और बहुत सही स्वाद है यह है पास्ता और वेजीज है इसमें चीज भी है तो यह है पंजाबी पनीर उसकी स्टाफिंग देख सकते हो फुल स्पाइसी दिख रही है लोग तरह-तरह के इनवेशंस करते है कोई मैगी में फणिण क्रेंटडा डाल रहा है कोई ड्ोसी की आईसक्रीम बना रहा है तो आज हम आपको दिखाएंगे एक ऐसा ही इनोमेशान से वाला पनीर के समोसे, चीजकॉन समोसा, काफी सारी वेराइटीज हैं, जो की कलर्फुल बिन की दिखेंगे समोसे और एक वेराइटी से और को दिखाते हैं, चलिए elly हम 1984 से सफ कर रहे हैं यह हमारी थर्ड जेनरेशन है जो कानपूर कर रहे है यूपी में पनीड समोसा अबसे पहले हमारे पापा ने चालूंग रहा था नाइटी पॉर में और यह हमारा चलता आ रहे है कि हम लोग डिफरेंट इनिवेशन करते हैं खुएा समोसा पहली बार कान पाइटी खिलाई है हमको कौन को चाल कि बैस नहीं होता है और पंजाबी पनीड खिलाओंगा जिनको तीखा पसंद है और हमारे पास हर एज ग्रूप के लोग आते हमारे बच्चे से बच्चे के लिए लेकर जो तीखा खासा खाते है एज एड लोग बहुत पुराने पु यह पंजाबी पनीर है कलर कोडिंग सब में रहती है मतलब के डिफिर्ट यह दिखी रहा होगा आप लोग पाइड पनीर है यह प्लेइन पनीर है तो यह इनका है पीजा चीज समुसा उपर से भाई चीज है कि मिउनीज है मिउनीज है ना मतलब लोग सच नहीं बताते हैं यह अपर से इसे कि आप देख सकते हैं इसके टेस्ट को जज नहीं करेंगे क्योंकि कानपूर वालों का यह फेवरेट है यह कौन सब है पंजाबी पनीर है उनकी चटनी भी तीखी मिटी दोनों मिक्स है पहले एक बर ऐसे ही आपको दिखाते हैं यह जो चाइनीज नूडल्स वाला सारे ही काफी टेस्टे हैं के यह प्लेन पनीर इनका जिसमें पूरे मैजड पनीर हैं आपको इटालियन वाला भी एक बार टेस्ट करके तपावते हैं जैसा कि मैंने पहले बताया था ना दिल डिमाग और पेट तीनों को कॉम्बिनेशन चूरा है ऐसा वसा कॉम्बिनेशन नहीं है तो इन्हों ने उसी चीज़ का कॉम्बिनेशन और वैसा ही प्रिपेर किया है कि अच्छा लगे वाला समुसा का रहे हैं खोया समुसा